नमस्कार, मैं प्रिया, आपका स्वागत है Bihari news में। चले जानते हैं देश विदेश की ग्यारह प्रमुख खबरों को। भारत को मदद के तौर पर 100 वेंटिलेटर की पहली खेप जल्द ही भेजेगा अमेरिका। covid-19 अभी पूरी दुनिया में परेशानी का सबब बना हुआ है। वहीं इसी बीच covid-19 के रोकथाम और इससे जल्द से जल्द निकलने के लिए सभी देश एक दूसरे की मदद भी कर रहे हैं, जिसके तहत पहले भारत ने अमेरिका को एचसीक्यू की खेप भेजी है। उसके बाद अब अमेरिका ने मदद के तौर पर वेंटिलेटर देने का ऐलान किया है, जिसके तहत अमेरिका के राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के साथ हुई बातचीत के दौरान बताया कि उनका देश भारत को मदद के तौर पर 100 वेंटिलेटर की पहली खेप अगले हफ्ते भेजने जा रहा है। व्हाइट हाउस ने बताया कि ट्रंप ने मंगलवार को मोदी से बात की है और दोनों नेताओं ने G7 सम्मेलन, covid-19 से निपटने और क्षेत्रीय सुरक्षा के मुद्दे पर विचार विमर्श किया है। अमेरिका के आधिकारिक सूत्रों के मुताबिक कुछ समय पहले राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप भारत को मदद पहुंचाने में प्रसन्नता जाहिर की थी। इससे पहले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी ट्वीट कर कहा था कि उनकी उनके मित्र ट्रंप से गर्मजोशी के साथ और सार्थक बातचीत हुई है। हमने G7 की अमेरिका की अध्यक्षता के लिए उनकी योजनाओं और covid-19 के बारे में और अन्य मुद्दों पर भी काफी विचार विमर्श किया है। भारत में covid-19 प्रभावितों की संख्या पहुंची दो लाख के पार। भारत में covid-19 के मामले लगातार बढ़ते जा रहे हैं। वहीं बीते दिन आए मामलों के बाद भारत में covid-19 प्रभावितों की संख्या दो लाख से ऊपर पहुंच गई है। स्वास्थ्य मंत्रालय की तरफ से जारी किए गए आंकड़ों के अनुसार पंद्रह दिन में भारत में दोगुने मामले में बढ़ोतरी देखने को मिली है और ऐसा तब हुआ है जब परिवहन सेवाएं और आर्थिक गतिविधियां दोबारा से शुरू कर दी गई है। ऐसे में मामलों के बढ़ने की आशंका और ज्यादा बढ़ गई है, जिस पर केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय के संयुक्त सचिव लव अग्रवाल ने अपना बयान जारी करते हुए कहा है कि भारत ने covid-19 की वजह से जान गंवाने वालों का आंकड़ा सबसे कम है। भारत में दो दशमलव आठ दो प्रतिशत व्यक्ति की ही जान गई है, जबकि दुनिया में यह दर छह दशमलव एक तीन प्रतिशत है। इतना ही नहीं, इससे ठीक होने वालों की दर भी अड़तालीस दशमलव चार फीसदी होने का दावा किया गया है। हालांकि विशेषज्ञों का यह कहना है कि अभी भी covid-19 का उच्चतम स्तर आना बाकी है। भारतीय चिकित्सा अनुसंधान परिषद का कहना है कि भारत अभी पीक से काफी दूर है। आईसीएमआर के वैज्ञानिक निवेदिता गुप्ता ने कहा है कि covid-19 को रोकने के लिए हमारे निवारक उपाय बहुत प्रभावी साबित हो रहे हैं और यही कारण है कि देश के मुकाबले हमारे यहाँ पर मामले नियंत्रित देखने को मिल रहे हैं। SBI ICICI bank के बचत खाता धारकों को मिलने वाले ब्याज में की गई कटौती। सभी SBI ICICI bank के बचत खाता धारकों के लिए अहम सूचना। भारतीय State Bank में बचत खातों पर वार्षिक ब्याज दर शून्य दशमलव शून्य पांच से घटाकर दो दशमलव सात शून्य कर दिया गया है। वहीं निजी बैंक ICICI ने बचत खातों पर ब्याज दर में शून्य दशमलव दो पांच प्रतिशत की कटौती की है, जो कि इकतीस मई से लागू कर दिया गया है। चालू वित्त वर्ष में SBI ने दूसरी बार बचत खाते पर ब्याज दरों में कटौती की है। इससे पहले अप्रैल में बैंकों ने सभी स्लैब में बचत खाते पर ब्याज दर को शून्य दशमलव दो पांच प्रतिशत से घटाकर दो दशमलव सात पांच प्रतिशत कर दिया था। इसके अलावा बैंक ने सत्ताईस मई को सभी परिपक्वता अवधि की खुदरा मियादी जमा दरों को भी शून्य दशमलव चार शून्य की कटौती कर दी है। चक्रवात तूफान निसर्ग बस मुंबई से है डेढ़ सौ किलोमीटर दूर। मुंबई से टकराने वाले निसर्ग तूफान की रफ्तार पकड़ ली है। इस तूफान के महाराष्ट्र के पालघर और मुंबई के समुद्र तट से टकराने की गति बढ़ गई है। मौसम विभाग की माने तो चक्रवाती तूफान सौ किलोमीटर प्रति घंटे की दर से पहुंच गई है। वहीं समुद्री तट पर टकराने के दौरान हवा की रफ्तार एक सौ बीस किलोमीटर प्रति घंटा होने का अनुमान जताया गया है, जिसके तहत मौसम विभाग ने मुंबई में हाई टाइड के आने की संभावना जताई है और सभी लोगों से सतर्कता के साथ काम करने की अपील की है। मौसम विभाग की माने तो इस तूफान के कारण छह फीट ऊंची लहर मुंबई को फिर से पानी पानी कर सकती है। इधर तूफान के आने से पहले गुजरात और महाराष्ट्र के कई जिलों में तेज हवा के साथ बारिश भी देखी गई है। एहतियात के तौर पर महाराष्ट्र में एनडीआरएफ की 20 टीम को भी तैनात कर दिया गया है। इतना ही नहीं, लोगों से समुद्र के पास जाने से भी रोक लगा दी गई है। साथ ही गुजरात के सैंतालीस गांव को भी खाली करवा दिया गया है। इसके तहत बीस हजार लोगों को सुरक्षित स्थानों पर पहुंचाना शुरू कर दिया गया है। जून से सिनेमाघरों के खुलने की जताई गई संभावना। covid-19 के बढ़ते प्रभाव से 20 जून से सिनेमाघरों को खोलने की संभावना जताई गई है, जिसकी जानकारी सूचना एवं प्रसारण मंत्री प्रकाश जावड़ेकर ने दी है और कहा है कि जून के महीने में covid-19 की स्थिति का आकलन करने के बाद सिनेमाघरों को खोलने पर विचार विमर्श किया जाएगा। आधिकारिक बयान में यह कहा गया है कि मंत्री ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के दौरान इन बातों को association of film producers, cinema exhibitors and film industries के प्रतिनिधियों से भी की है। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें, बीते दिन covid-19 के बढ़ते प्रभाव की वजह से फिल्म उद्योग के समक्ष कई सारी समस्याओं को ध्यान में रखते हुए इस बैठक का आयोजन करवाया गया था, जहां पर सिनेमाघरों को खोलने की मांग पर भी सभी ने अपने विचार विमर्श किए थे। इसके तहत मंत्री ने कहा कि सिनेमाघरों को खोलने पर जून महीने में विचार विमर्श किया जाएगा। ज्ञात हो covid-19 के बढ़ते प्रभाव के कारण मार्च से ही भारत के सभी सिनेमाघरों पर ताले लटके हैं। अब दोबारा से अर्थव्यवस्था को पटरी पर लाने के लिए उठाए जा रहे कदमों के तहत सिनेमाघरों को खोलने का भी आदेश जारी किया गया है। G7 सम्मेलन में भारत को डोनाल्ड ट्रंप ने भेजा न्योता। अमेरिका के राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप के G7 शिखर सम्मेलन के लिए पहले ही भारत, रूस, ऑस्ट्रेलिया और दक्षिण कोरिया को आमंत्रित करने की बात कह चुके थे। इसी क्रम में उन्होंने बीते दिन एक बार फिर से भारत, रूस और दक्षिण कोरिया को आधिकारिक तौर पर आमंत्रित कर दिया है, जिससे कि चीन की परेशानी बढ़ गई है। चीन की ओर से इसको लेकर कड़ी आलोचना मंगलवार को देखने को मिली है, जिसके तहत चीन के अधिकारियों ने चीन के खिलाफ किसी भी प्रयास को नाकाम साबित होने का दावा किया है। अमेरिका चाहे कितनी भी कोशिश कर ले, वह अपनी बात साबित नहीं कर सकता है। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें, G7 दुनिया की शीर्ष सात विकसित अर्थव्यवस्थाओं का समूह है। उसमें America, Britain, France, Germany, Italy, Japan और कनाडा शामिल है। इसके तहत हर साल जलवायु परिवर्तन, सुरक्षा और अर्थव्यवस्था समेत अलग अलग वैश्विक मुद्दों पर चर्चा के लिए इन देशों के प्रमुख की बैठक होती है। इसके साथ ही covid-19 के बढ़ते असर को देखते हुए बैठक को सितंबर तक के लिए स्थगित कर दिया गया है। इसके साथ ही अमेरिका ने भारत को भी इसमें शामिल होने का इस साल न्योता दिया है। Prashant kishor द्वारा कांग्रेस के ऑफर को ठुकरा जाने पर Prashant kishor ने खुद दिया जवाब। बीते कुछ दिनों से चुनावी रणनीतिकार Prashant kishor को लेकर कई तरह की अटकलें सामने आ रही थी, जिसमें यह कहा गया था कि मध्य प्रदेश विधानसभा की 24 सीटों के उपचुनाव को लेकर कांग्रेस की तरफ से दिए गए ऑफर को Prashant kishor ने ठुकरा दिया है। हालांकि Prashant kishor ने अब खुद इस बात पर टिप्पणी करते हुए यह साफ कहा है कि उन्होंने ही इस ऑफर को ठुकराया है, क्योंकि यह सीट ज्योतिरादित्य सिंधिया और उनके सहयोगी कांग्रेस छोड़ने के बाद खाली हो गई है। Prashant kishor ने आगे बताया है कि पूर्व सीएम कमलनाथ ही नहीं बल्कि पंजाब के मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंह ने भी मुझे आगामी चुनाव में कैंपेन संभालने के लिए कहा था, लेकिन मैंने ऑफर को नहीं स्वीकार किया है और ना ही मैंने उसे ठुकराया है। इससे पहले Prashant kishor ने आम आदमी पार्टी के संस्थापक और दिल्ली के मौजूदा मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल के लिए भी इस साल कैंपेन चलाई थी। वहीं 2015 में आपकी शानदार जीत के बाद भी Prashant kishor का ही कारण बताया जा रहा था। World Bicycle Day पर साइकिल चलाने की बताई गई महत्ता। World Bicycle Day पर संयुक्त राष्ट्र महासभा की घोषणा के अनुसार साइकिल की विशेषता और बहुमुखी प्रतिभा को पहचानने के लिए इस दिवस को मनाया जाता है, क्योंकि शहरवासी अपने आसपास की दूरी तय करने के लिए साइकिल का इस्तेमाल ज्यादा से ज्यादा करें तो इससे हर दिन सैकड़ों लीटर पेट्रोल की खपत कम होगी। वहीं कई शहरों में प्रदूषण का स्तर भी कम होगा। इसके साथ ही World Bicycle Day के अवसर पर जब भी बताया गया है कि covid-19 के इस माहौल में सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करना अनिवार्य हो जाएगा। वहीं साइकिल चलाने से सोशल डिस्टेंसिंग का पालन भी होता रहेगा और लोग सुरक्षित भी रहेंगे, जिसके तहत ग्रीन शक्ति फाउंडेशन के संस्थापक प्रताप चांदनानी ने बताया है कि जो लोग साइकिलिंग करते हैं वह पर्यावरण को तो सुरक्षित रखते ही हैं, बल्कि गंभीर समस्याओं का भी जल्द से जल्द निदान करते हैं। खासतौर पर covid-19 जैसे बीमारियों से आसानी से निजात पाया जा सकता है, क्योंकि इस बीमारी को मात देने के लिए इम्यूनिटी सिस्टम का मजबूत होना बेहद जरूरी है और साइकिलिंग से इम्यूनिटी सिस्टम पर अच्छा असर देखने को मिलता है। इसके साथ ही साइकिलिंग से शरीर का हेमोग्लोबिन भी बढ़ता है, इससे लोग स्वस्थ रहते हैं। यूट्यूब पर सबसे ज्यादा इस भाषा में देखे जाते हैं वीडियोज। यूट्यूब ने हाल ही में अपनी एक रिपोर्ट जारी करते हुए बताया है कि यूट्यूब के माध्यम से चौवन प्रतिशत भारतीय ऑनलाइन वीडियोस को हिंदी में देखना पसंद करते हैं, सोलह प्रतिशत ऐसे हैं जो इसे अंग्रेजी में देखते हैं और इसके बाद तेलुगु में सात प्रतिशत, तमिल में पाँच प्रतिशत, बंगला में तीन प्रतिशत वीडियोस को पसंद किया जाता है। जिसके तहत रिपोर्ट में बताया गया है कि भारतीय यूजर हर दिन लगभग सड़सठ मिनट तक ऑनलाइन वीडियोस देखते हैं। इसमें से सत्तर प्रतिशत से अधिक दर्शक की उम्र पंद्रह से चौंतीस साल के बीच होगी, जबकि सैंतीस प्रतिशत ऐसे यूजर है जो ग्रामीण इलाकों के हैं। इसके साथ ही यूट्यूब ने अभी यह भी बताया है कि covid-19 के बढ़ते प्रभाव के कारण लोग फिलहाल घरों में ही रह रहे हैं। ऐसे में तैंतालीस फीसदी वीडियोस देखने वालों की संख्या में भी इजाफा हुआ है। धोनी और जीवा की बाइक सवारी का वीडियो सोशल मीडिया पर तेजी से कर रहा है ट्रेंड। covid-19 की वजह से क्रिकेट की सभी गतिविधियां पूरी तरीके से बंद है और खिलाड़ी मैदान की जगह अपने घर पर ही अपना समय व्यतीत करते नजर आ रहे हैं। इसी क्रम में बीते दिन महेंद्र सिंह धोनी और उनकी बेटी जीवा का एक नया वीडियो सोशल मीडिया पर ट्रेंड कर रहा है, जिसे महेंद्र सिंह धोनी अपनी बेटी जीवा को बाइक पर बिठाकर सैर करवा रहे हैं, क्योंकि धोनी को बाइक की सैर करना काफी ज्यादा पसंद है और यह बात पूरी दुनिया को पता है। बंद के दौरान भी वह अपने फार्म हाउस में ही बाइक चलाकर अपना शौक पूरा कर रहे हैं। इससे पहले भी जीवा के बाइक राइड के कुछ वीडियो सामने आ चुके हैं। ऐसे में लगता है कि जीवा भी अपने पापा की तरह ही बाइक से बहुत ज्यादा लगाव रखने लगी है, जिसको शेयर करते हुए धोनी की पत्नी साक्षी ने कैप्शन में लिखा है, मौसम। अमिताभ बच्चन और जया बच्चन की आज है सैंतालीसवीं सालगिरह। बॉलीवुड के दिग्गज अभिनेता अमिताभ बच्चन और उनकी पत्नी जया बच्चन की आज सैंतालीसवीं सालगिरह है। इस मौके पर अमिताभ बच्चन ने सोशल मीडिया पर अपनी शादी की कुछ तस्वीरें शेयर किया है और साथ ही यह भी बताया है कि उनकी शादी कैसे हुई, जिसके तहत उन्होंने बताया कि सैंतालीस साल आज तीन जून उन्नीस सौ तिहत्तर हमने तय किया है कि आज अगर जंजीर सफल होगी तो हमने ऐसी शर्त रखी थी कि हम कुछ दोस्तों के साथ पहली बार लंदन जाएंगे। मेरे पिताजी ने पूछा कि किसके साथ जा रहे हो, तब मैंने उन्हें बताया तो उन्होंने कहा कि पहले उससे शादी कर लो, इसीलिए मैंने उनकी बात मानी और हम दोनों ने शादी कर ली। जिसके बाद बॉलीवुड के कई सारे दिग्गज अभिनेता अभिनेत्रियों ने भी अमिताभ बच्चन और जया बच्चन की सालगिरह पर ढेर सारी बधाइयां दी है। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की और आज का सवाल कुछ इस प्रकार है, आपके अनुसार महेंद्र सिंह धोनी की टीम में वापसी की कितनी संभावना है, कितनी नहीं? अपने जवाब हमें कमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। देश विदेश की तमाम बड़ी खबरों से जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।